स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने channel A K learning and solution में। तो दोस्तों, आज का जो जो टॉपिक है वो हमारा बी फॉर्म और डी फॉर्म के स्टूडेंट के लिए है, क्योंकि आज हम इसमें बात करने वाले हैं Training Letter और ट्रेनिंग certificate से रिलेटेड कुछ बातों पर। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो को। तो मैं कह रहा हूँ कि आज मैं आपको सबसे पहले दिखा दूँ कि किसी कॉलेज का एक Training Letter का जो फॉर्मेट है वो किस टाइप का होता है और उसमें क्या-क्या डिटेल्स होती हैं। मैं आज आपको सारा कुछ दिखाने वाला हूँ। पहले मैं आपको एक ब्लैंक लेटर दिखाऊंगा, देन उसके बाद एक फिल करा हुआ, मतलब फर्दर उसके बाद आगे का जो लेटर है वो कैसा होता है, ठीक है। हाँ तो दोस्तों देखिए, एक ये लेटर है मेरे पास एक किसी कॉलेज का, ठीक है। ऊपर देखिए नेम मेंशन होता है एंड देन नीचे यहाँ पर एक एप्लीकेशन टाइप में एक कुछ लिखा हुआ होता है। यहाँ पर देखिए लिखा है, मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर लिखा है कि अ, कुछ डिटेल्स लिखी हैं कि आपको अवगत कराना है। यहाँ पर कॉलेज का नाम लिखा हुआ है एंड देन उसके बाद board of technical education Uttar Pradesh से, लखनऊ से इनका जो कॉलेज है वो दिल कॉलेज है वो रजिस्टर्ड और फार्मेसी काउंसिल से इनके मान्यता प्राप्त है, ऐसा इन्होंने लिख कर दिया है, ठीक है। और देन नीचे क्या होता है, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको डिटेल्स लिखनी होती हैं, छात्र की डिटेल्स और उसका इनरोलमेंट नंबर और जो जो पिता का नाम होता है वो भी यहाँ पर लिखना होता है। देन नीचे डिटेल्स लिखी होती हैं ट्रेनिंग से रिलेटेड, जैसा कि आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है कि Hospital_Training में छात्र की प्रतिदिन की उपस्थिति आपके द्वारा की जाएगी, यानी कि इनका कहने का मतलब है जहां आप ट्रेनिंग करेंगे ये उनके लिए यहाँ पर कुछ बातें लिखी हैं, ठीक है। आपके द्वारा प्रदान प्रमाण पत्र एवं रिपोर्ट के आधार पर ही छात्र के अंक विश्वविद्यालय को प्रेषित किए जाएंगे। आपके सहयोग के लिए हम सदा आभारी रहेंगे। तो ऐसा ऐसा Training Letter में जो ऊपर का पहला पेज होता है उसमें ऐसा लिख के दिया जाता है, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं है कि हर कॉलेज का जो फॉर्मेट है वो, वो सेम हो, सबका सेम नहीं हो सकता है। तो अपने अपने कॉलेजों का अलग फॉर्मेट होता है। तो एक कॉलेज है उसी का दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है। तो अब उसके बाद का क्या सीन रहता है, उसके बाद देखिए यहाँ पर दूसरा जो होता है लेटर, उसमें कुछ सेक्शंस में डिवाइड होता है, जो कि कुछ आपको अपने आप फिल करने होते हैं और कुछ सेक्शन जो हैं वो आपको जहाँ से आप ट्रेनिंग करेंगे, देन आपकी जब ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी तब वो आपको वहाँ से फिल करके आपको देंगे। तो देखिए मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर लिखा है, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि practical training contract form for pharmacist section one. यहाँ पर जो देखिए लिखा है the form has been issued, यानी कि यहाँ पर आपका नाम आएगा, आपके पिता माता का नाम यहाँ पे आएगा और आपका एड्रेस यहाँ पे फिल करा जाएगा। ये सेक्शन वन होता है, ये आपको अपने आप से खुद भरना होता है। एंड देन बाद में आपको यहाँ पर अपने जो कॉलेज के आपके जो हेड हैं उनके यहाँ पर सिग्नेचर होते हैं और यहाँ पर डेट जिस दिन आप ये सब आप अपने कॉलेज के पास फॉर्म लेने आए हैं उस दिन की यहाँ पर डेट पड़ती है। देन सेक्स हाँ तो दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं इसमें सेक्शन सेकंड की, तो देखिए यहाँ पर जो डिटेल है वो ये वाली भी वही भर के देते हैं जहाँ से आप ट्रेनिंग कर रहे होते हैं। देखिए यहाँ पर नेम ऑफ स्टूडेंट pharmacist आपका नाम पड़ता है और यहाँ पर नाम आगे यहाँ पर पड़ेगा आपने जिसके अंडर में आप अप्रेंटिस कर रहे हैं उनका नाम पड़ेगा और आपके कॉलेज का नाम पड़ेगा यहाँ पर, और आपने कहाँ से करी है वो यहाँ पर उसका नाम पड़ेगा और डेट पड़ती है जब आप यहाँ Training_letter लेने जाएंगे उस दिन की। और यहाँ पर ये देखिए लिखा है यहाँ पर सिग्नेचर ऑफ स्टूडेंट pharmacist, यहाँ पर आपके सिग्नेचर होंगे। अब क्या है, हम बात कर लें सेक्शन थर्ड की। तो सेक्शन थर्ड क्या होता है दोस्तों, वो भी आपको जहाँ आप Hospital_training करेंगे वो वही लोग आपको फिल करके यहाँ पर भी देते हैं। यहाँ पर कुछ डिटेल्स देखो लिखी हैं, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ नोटिस प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस में लिखे हैं कि the manipulation of pharmaceutical apparatus is common use. यहाँ पर कुछ दो तीन बातें लिखी हुई हैं, आप वो पढ़ लेना, आपको मैं दिखा दूंगा, आप देख लीजिएगा। ये भी आपको वही लोग फिल करके देते हैं, ठीक। देन उसके बाद इसके बाद भी सेक्शन चौथा भी है, देखिए हाँ ये सेक्शन जो है चौथा, ये देखिए ये भी, ये भी आपको वहाँ से ही वो लिख के देंगे आपको। और यहाँ पर लास्ट में भरने के बाद आपके जो हेड ऑफ द ऑर्गेनाइजे-, ऑर्गेनाइजेशन जो होंगे यहाँ पर उनके साइन होंगे, या और साइन होने के बाद मोहर भी लगाई जाएगी उनकी यहाँ पर। एंड देन सेक्शन फाइव में क्या है, देखिए ये सेक्शन जो फाइव है इसमें भी आपको जो आपने जहाँ से ट्रेनिंग करी है वहाँ के आपके यहाँ पर सिग्नेचर होंगे उनके, यहाँ पर मुहर ये सब कुछ लगेगा, साइन कराने पड़ते हैं, ठीक है। बाद में ये नोट लिखे हैं, ये आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, वरना कोई ज़रूरी नहीं है। देन ये सारा होता है। अब मैं बता दूं इसका क्या होता है, इसके आपको तीन सेट बनाने होते हैं। तीन सेट कहाँ कहाँ यूज होंगे मैं आपको बता दूं। नंबर वन, जो पहला सेट होता है वो आपका जहां आप जिस हॉस्पिटल में ट्रेनिंग करते हैं आपका वहां सबमिट कर लिया जाता है। एंड देन आपके पास फिर दो कॉपियां बचती हैं। दूसरे कॉपी का क्या करना होता है, वो आपको जब आप अपने कॉलेज जाएंगे, ट्रेनिंग certificate कंप्लीट होने के बाद आप कॉलेज में भी साइन होते हैं, तो आप एक कॉपी जो है वो आपकी कॉलेज में जमा हो जाती है। एंड देन जो एक कॉपी आपको बचती है वो आपके जहां आप जिस स्टेट के हैं और जिस स्टेट फार्मेसी काउंसिल है आपकी, एक वहाँ पे आपके रजिस्ट्रेशन के टाइम पे आपके काम आएगी। देन ये मैंने आपको एक ब्लैंक फॉर्मेट दिखाया, मैं आपको एक भरा हुआ फॉर्मेट दिखाता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये फिल हुआ एक मेरे पास फॉर्मेट में ले-, लेटर है। देखिए ऊपर जैसा मैंने आपको डिटेल बताई थी वो सारी फिलअप है। इनने पहले ये वाली डिटेल्स अपनी फिल करी थी, ये वाली। एंड देन ये लास्ट में जो सेक्शन सेकेंड है आपका, ये वाला देखिए जो सेकंड सेक्शन सेकेंड है ये आप वहाँ से फिल करके दिया है इन्हों, इन, इनका वहाँ पर। और सेक्शन जो थर्ड है वो भी हॉस्पिटल ही आपको लिख के देता है। एंड देन मेरे पास देखिए सेकंड में आपको दिखाऊं, सेकंड वाला जो है वो भी मेरे पास इधर होगा। हाँ, ये जो सेक्शन फोर है ये देखिए, ये सेक्शन फोर जो है यहाँ पर भी डिटेल्स ही लिखी हैं स्टूडेंट की। और यहाँ पर मेन चीज़ जो है वो देखिए सिग्नेचर है, यहाँ पर सी एम एस के यहाँ पर सिग्नेचर हैं और यहाँ पर बाकायदा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जहाँ से इन्होंने ट्रेनिंग करी है उसकी मोहर भी लगी है, ठीक है। और सेक्शन फाइव जो है वो भी देखिए यहाँ पर फ़िलहाल फ़िलहाल भरा ही हुआ है, ये देखिए। तो मुझे लगा कि इस टॉपिक पर मेरे को वीडियो बनानी चाहिए तो मैंने बनाई है। अब मुझे लगता है कि आपके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो वीडियो को आप ऐसे ही ढेर सारा अपना प्यार देते रहें और मैं इससे रिलेटेड, फार्मेसी रिलेटेड और भी चीज़ों से रिलेटेड मैं ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ, इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।